नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Medicaldost यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, आज हम इस video में बात करने वाले हैं luliconazole cream के बारे में, जो कि मार्केट में Lulifact नाम की ब्रांड से भी आपको मिल जाएगी। तो दोस्तों, आज हम इस video में आपको इस क्रीम के बारे में पूरी detail में जानकारी देंगे कि इसके uses क्या है, dose क्या है, price क्या है, side effect क्या है। लेकिन उससे पहले गाइस, अगर आपने हमारे Medicaldost चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले नीचे का जो रेड वाला सब्सक्राइब बटन दिखाई दे रहा है उसे प्रेस कीजिएगा। साथ ही साथ बगल वाली घंटी यानी कि बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा ताकि आपको हमारे आने वाले लेटेस्ट एंड न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों, बिना वक्त गवाए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम इसके कंटेंट यानी कि इसके कंपोजिशन के बारे में जान लेते हैं कि ये क्रीम किन किन कंटेंट के साथ बनाई गई है। तो दोस्तों, इसमें कंटेंट के तौर पे है luliconazole 1.0% मात्रा में। तो दोस्तों, ये जो luliconazole जो ये ड्रग है एक antifungal ड्रग है, जो कि फंगस की हमारे स्किन पर जो ग्रोथ है उसे तो वो प्रिवेंट कर ही देता है, लेकिन साथ ही साथ फंगस को किल करने में भी हेल्प करता है, जिसकी मात्रा है 1.0% water in water. And second one is benzyl alcohol IP. IP it means Indian pharmacopoeia, जो कि antiparasite क्लास से बिलोंग करने वाला ड्रग है, जिसकी मात्रा है 1.0% वाटर इन वाटर। तो चलिए दोस्तों, इस क्रीम के uses के बारे में जान लेते हैं कि ये क्रीम किन किन कंडीशन में इसका इस्तेमाल किया जाता है। आमतौर पर दोस्तों, ये क्रीम डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब उन पेशेंट को की जाती है जिनको दाद, खाज, खुजली की समस्या रहती है। अगर आपको fungal infection कहीं भी हो तो उन कंडीशन में भी पेशेंट को ये दवा काफ़ी लाभ और आरामदायी होती है। अगर आपको प्राइवेट पार्ट में भी fungal infection हुआ है तो वहाँ उस टाइम पे भी आप इसका इस्तेमाल बेझिझक कर सकते हो। इसके अलावा it may be used to treat infection such as athlete foot, thrush, ringworm and dry और फ्लकी स्किन। तो इन टाइप के जो इन्फेक्शन होते हैं, इन इन्फेक्शन को ट्रीट करने के लिए भी आप इस क्रीम का इस्तेमाल कर सकते हो। दोस्तों, अगर बात की जाए इसके इस्तेमाल के बारे में तो इसे आपको दिन में दो बार सुबह और शाम लगाना है। जहाँ पर इन्फेक्शन हुआ है वहाँ पर हल्के से आप उंगलियों से इसका इसे लगा सकते हो। ध्यान रहे दोस्तों, ये क्रीम सिर्फ टॉपिकल यूज़ के लिए है, यानी कि आप इसको सिर्फ बाहरी हिस्से पर ही, अपनी स्किन के बाहरी हिस्से पर ही इसको लगा सकते हैं। और ये भी ध्यान रहे कि ये आई कांटेक्ट में ना आए आपके, और बच्चों से इस क्रीम को दूर ही रखें। अगर बात करें इस क्रीम के side effect के बारे में तो दोस्तों, इसके कारण आपको इस क्रीम को लगाने से आपको हल्की सी खुजली हो सकती है, त्वचा पर दाने निकल सकते हैं या फिर त्वचा पर रेडनेस हो सकती है। अगर आपको इनमें से कोई भी side effect नज़र आए तो आप अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें और डॉक्टर से संपर्क करें। और एक बात का ध्यान रहे दोस्तों, ये क्रीम या कोई भी दवा हो वो डॉक्टर के विदाउट प्रिस्क्रिप्शन या विदाउट कंसल्ट ना ले, क्योंकि Self medication is very dangerous to human body, so doctor से बिना पूछे कोई भी दवा का इस्तेमाल ना करें। हम यहाँ पर Medicaldost पर जो भी medicine रिलेटेड वीडियोस बनाई जाती है वो सिर्फ और सिर्फ आपके नॉलेज के लिए बनाई जाती है, ना कि आपको प्रीफर की जाती है। तो चलिए दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। I hope you like this video. If so then don't forget to like, share, comment and of course subscribe my YouTube channel Medicaldost for medicine and health related videos. Thank you guys, thank you for watching my video.